नमस्कार, Capital TV Bihar देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एक ऐसा बयान दिया है जिसको लेकर नीतीश कुमार की जमकर निंदा हो रही है। नीतीश कुमार ने कहा कि मर जाऊंगा पर BJP में नहीं जाऊंगा। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि मेरे साथ सरकार में रहते हुए BJP ने कई बार Lalu Prasad Yadav और Tejashwi Yadav को फंसाने की कोशिश की। तो कई तरह की बातें उन्होंने BJP को लेकर की है, जिसको लेकर जमकर घमासान भी मचा है, जमकर राजनीति हो रही है। BJP कह रही है कि नीतीश कुमार पहले भी ऐसे कई बयान दे चुके हैं। इस बड़ी खबर पे मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Nitish Kumar की बातों पे कभी भरोसा किया जा सकता है क्या?
देखिए, नीतीश कुमार का ये जो बयान अचानक से आया है वो उनके अंदर जो डर समाया हुआ है उस वजह से आया है। नीतीश कुमार उस तरह के लीडर हैं जो सोचते कुछ हैं, कहते कुछ हैं, करते कुछ हैं। और ये जो अचानक से ये जो बवाल आया, इस तरह का जो बयान आया, उसकी दो वजह हैं। पहली वजह, Lalu Prasad Yadav वापस पटना आ रहे हैं, इलाज के लिए विदेश में थे, अब वो वापस आ रहे हैं और Tejashwi Yadav पेशेंस लूज कर रहे हैं। बहुत मांग हो रही है आरजेडी में कि तेजस्वी को अब मुख्यमंत्री बनाया जाए। यही करार हुआ था कि आप प्रधानमंत्री की रेस में जाकर के लड़ेंगे और बिहार युवा हाथों में सौंप करके तेजस्वी के पास छोड़ करके आप चले जाएंगे। लेकिन ये हो नहीं पा रहा। उनको समझ में आ रहा है कि प्रधानमंत्री मोदी के सामने टिकना तो क्या, कोई समर्थन देने के लिए भी तैयार नहीं है। कई सारे लोग प्रधानमंत्री का चेहरा बनने के लिए कोई भारत जोड़ो यात्रा कर रहा है तो कोई हिंदुस्तान को नंबर वन बनाने के लिए दौड़ रहा है, कोई तेलंगाना में विपक्षियों की मीटिंग कर रहा है, तो कोई ममता बनर्जी जैसी लीडर वो खेला होबे खेला होबे करके वो दम भर रही हैं। तो नीतीश कुमार का तो नंबर आएगा नहीं। तो ऐसे में ये जो डर आरजेडी के अंदर उठ रहे बवाल की वजह से हुआ, तो क्या होगा? तो उन्होंने एक पैतरा फेंका आज। उन्होंने कहा कि भाई देखिए, हम कभी BJP में नहीं जाएंगे और BJP वाले जो है वो बिल्कुल बदल गए हैं। अब देखिए, मैं मर जाऊंगा लेकिन फिर भी BJP में नहीं जाऊंगा। और पीछे कौन खड़े हैं? पीछे Tejashwi Yadav खड़े हैं। वीडियो में Tejashwi Yadav पीछे खड़े हैं और Tejashwi Yadav का चेहरा साफ साफ बता रहा है कि नीतीश कुमार के बातों पे उनको भरोसा नहीं है, क्योंकि उनकी जो बॉडी लैंग्वेज है बहुत ही गमगीन, बड़े सीरियस। आप ये कह रहे हो कि देखिए अब BJP वाले नया चाल चलने वाले हैं। पिछली बार भी BJP वालों ने बाकायदा मसला उठा दिया था घोटाले का, जिससे हम लोग अलग हो गए। इस बार फिर वो ये काम करने जा रहे हैं। तो ये बात तो आउटराइटली गलत है। Tejashwi Yadav के खिलाफ जो कार्रवाई हो रही है या जो घोटाले का जो की जांच, ये सारा कुछ जो हो रहा है वो कोर्ट के माध्यम से हो रहा है। सरकार इसमें क्या करेगी? तो एक तो मसला ये है। दूसरा मसला ये जो भारतीय जनता पार्टी की तरफ से जो बिहार के जो इंचार्ज हैं उन्होंने ये बयान दिया और उन उसके बाद SushilModi ने भी बयान दे दिया। क्या बयान दिया? उन्होंने कह दिया कि अब नीतीश कुमार के लिए सारे दरवाजे बंद हैं। दरवाजे इसलिए बंद हैं क्योंकि इन्होंने न सिर्फ दगाबाजी बिहार के BJP के साथ की है, बल्कि इन्होंने प्रधानमंत्री मोदी और अमित शाह का अपमान किया है। उनको बिना बताए, उनसे बिना कंसल्ट किए, बिना बातचीत किए, अरे भाई ठीक है, राजनीति क्षेत्र में आप लोग एक साथ काम कर रहे हो, अलग होना है कोई बड़ी बात नहीं है, गठबंधन बनता है, गठबंधन टूटता है, कोई बड़ी चीज नहीं है ये, लेकिन कोई संवाद तो हो भाई, इस वजह से हम छोड़ रहे हैं, उस वजह से हम छोड़ रहे हैं। एक सप्ताह पहले भारतीय जनता पार्टी की एक बड़ी मीटिंग में जहां नड्डा साहब और अमित शाह दोनों थे, उन्होंने ये कहा था कि बिहार में कोई चेंज नहीं होगा। BJP के कई सारे लोग कह रहे थे कि हमको नीतीश कुमार को छोड़ देना चाहिए, नीतीश कुमार जो है अब किसी काम के नहीं रहे, उनकी वजह से बहुत दिक्कतें हो रही है। लेकिन उनको ये कह दिया गया कि 2025 का चुनाव और 2024 का लोकसभा चुनाव नीतीश कुमार के नेतृत्व में ही हम लोग लड़ेंगे। उसके बाद इस मीटिंग के ठीक चार दिन के बाद आप अलग हो जा रहे हो, तो ये अपमान बताया जा रहा है। अब क्या है एग्जैक्टली कि क्यों BJP भी कह रही है नीतीश कुमार नहीं चाहिए?
जी, BJP कह रही है आपको बुला कौन रहा है?
हाँ, वो BJP भी कह रही है नहीं चाहिए, और लालू यादव, tejashwi yadav की तरफ से भी वो लगातार उनको अपमानित किया जा रहा है कि भाई उसके तरफ से भी एक इशारा है कि भाई हमें नहीं चाहिए, नीतीश कुमार हमें नहीं चाहिए। अब जो Capital TV के दर्शक हैं, जब हम लोग बिहार इलेक्शंस कवर कर रहे थे, हम लोग खुद बिहार पहुंचे थे और हम लोग कार्यक्रम चलाते थे बिहार का बादशाह, और उस कार्यक्रम में लगातार इस बात को हम लोग कहते थे कि भारतीय जनता पार्टी अगर अकेली लड़ेगी बहुमत लेकर के आ जाएगी। नीतीश कुमार जो है वो स्टेपनी बन गए हैं। नीतीश कुमार के अगर BJP ने नीतीश का साथ नहीं दिया होता, पंद्रह सीट भी JDU अपने बदौलत चुनाव नहीं जीत पाएगी। नीतीश कुमार उस लेवल के लीडर बन गए हैं, लोगों में जो नाराजगी है। तो वो कहते हैं भाई कि जब जहाज डूबता है तो अगल बगल की चीजों को भी लेकर के डूब जाता है। तो नीतीश कुमार वैसे ही डूबता हुआ जहाज है कि जो ऑलरेडी डूब चुके हैं। डूब क्यों गए हैं? क्योंकि पार्टी के अंदर पटना में सबको मालूम है कि JDU के लोग भागना चाहते हैं, उनको समझ में आ गया नीतीश कुमार सब कुछ बर्बाद चौपट कर देंगे। भाई आप देखिए इस तरह के सवाल जवाब किए जा रहे हैं। upendra kushwaha ने इतना अटैक कर दिया, आपके पास हिम्मत तक नहीं है कि आप उसके खिलाफ कोई कार्रवाई कर सके। क्यों? You have become weak, आप बिल्कुल ही कमजोर लीडर बन चुके हैं, जन समर्थन खत्म हो गया है। आपने समाधान रैली की, कहीं भीड़, कहीं कोई कोई वो पब्लिक के साथ वो कनेक्ट नजर नहीं आया। तो ये जो नीतीश कुमार अपनी राज, राजनीति, अपनी रणनीति और जो धोखेबाज वाली एक जो इमेज बन गई है, उस वजह से ये आरजेडी के लिए भी बर्डन है, ये BJP के लिए भी बर्डन है। और आगे एक साल के अंदर दो बड़ी-बड़ी चीजें वहां होने वाली है। एक तो लोकसभा का चुनाव है और एक विधानसभा का चुनाव है। अब आरजेडी वाले तो ये भी सोच रहे होंगे कि भाई सत्रह सत्रह एमपी इसके पास है, उसको तो टिकट देना ही होगा। चालीस seat RJD, Congress, left, JDU, ये महागठबंधन बनकर के तो आप किसका टिकट काटोगे? ये क्या बीस सीटें वो आपको आरजेडी ऑफर करेगी? आरजेडी वाले ये भी सोच रहे होंगे तो हमारे पास तो अपने ही चालीस चालीस लोग हैं, हम अपने कोटे से कांग्रेस को कैसे दे पाएंगे या वामपंथियों को कैसे दे पाएंगे, और सब अलग थलग लड़ गए तब फिर भारतीय जनता पार्टी तो स्वीप कर जाएगी चुनाव, तो सारे आंकड़े ध्वस्त हो जाएंगे। तो अब ये मसला है। अब एक और खबर आ रही है, खबर ये आ रही है कि आरजेडी के अंदर लोग इतने व्याकुल हो चुके हैं कि उनको लग रहा है कि भाई BJP का ही साथ दे दो, BJP का ही साथ दे दो। इस तरह की खबर हिंदुस्तान में छपी आज। मैं देख रहा था हिंदुस्तान अखबार, वहां बहुत ही आ, ये है जिसमें ये कहा जा रहा है, ये दावा किया जा रहा है, हेडलाइंस ही है कि लालू वापस आ रहे हैं और बहुत बड़ा खेल करेंगे और RJD BJP के साथ चली जाएगी। तो इस तरह की खबर जब आ रही है तो इसका मतलब है गठबंधन में ऑलरेडी बहुत बड़ी फूट और टूट हो चुकी है। अब नीतीश कुमार क्या करेंगे? नीतीश कुमार के पास तो अब बस एक ही चीज बचा हुआ है कि आप इस तरह का बयान दें, इस तरह का छलावा करें, इस तरह की चीज़ें कह दें कि भाई हम तो मर जाएंगे। और ये कितनी बार मरेंगे आप, कितनी बार मरेंगे? पिछली बार भी जब आप अलग हुए थे तो BJP के साथ जाएंगे क्या, जाएंगे क्या? जब मीडिया वाले पूछते थे बोले नहीं नहीं अब तो वापस नहीं जाएंगे, मिट्टी में मिल जाएंगे, लेकिन हम BJP के साथ नहीं जाएंगे।
मिट्टी में मिल जाएंगे, वापस नहीं जाएंगे।
तो भाई ये देखिए, इनका एक इमेज बन गया है कि ये धोखाधड़ी करने वाले लीडर हैं, अपने बयान पे कायम नहीं रहने वाले व्यक्ति हैं। और बिहार में कोई विकास कर रहे होते, बिहार में कुछ अच्छा हो रहा होता, इंडस्ट्री आ रही होती, कुछ ये हो रहा होता, वो भी नहीं है। आप गवर्नेंस के लेवल पे भी फेल हैं, जनता का समर्थन में भी आप फेल हैं, और पार्टियों और नेताओं के बीच भी आप एक धोखेबाज लीडर बनकर के उभर रहे हैं, तो आपका साथ कौन देगा? तो मुझे लग रहा है कि ये जो अंदर जो छटपटाहट है, व्याकुलता है कि पार्टी के अंदर भी आप अनपॉपुलर, पार्टी के गठबंधन में भी आप अनपॉपुलर, आप इतने बड़े-बड़े बयान दे देते हो, कोई रिस्पॉन्ड तक नहीं करता। अब देखिए कांग्रेस वाले क्यों जाएंगे नीतीश कुमार के साथ? आपको बुलाया गया, आप कांग्रेस के समर्थन से सरकार चला रहे हैं, मुख्यमंत्री बने हुए हैं। राहुल गांधी ने कहा था कि भाई श्रीनगर आइए, आपने चिट्ठी लिख करके सार्वजनिक कर दिया कि भाई मैं नहीं आऊंगा। तो आप ये देखिए कि ये बिहार जो है, इसकी राजनीति वो नीतीश कुमार के जहाज के साथ वो डूब रही है। राज्य को नुकसान तो हो ही रहा है, और जो राजनीतिक दल हैं ये आपस में ही उलझ पड़े हैं।
जी धन्यवाद अपडेट के लिए। तो नीतीश कुमार लगातार कमजोर हो रहे हैं, वजूद उनका खत्म होता जा रहा है, ना जनता साथ दे रही है ना नेता उनका साथ दे रहे हैं। इसी बीच नीतीश कुमार ने बड़ा बयान दिया, जिस बयान को लेकर वो हमेशा जाने जाते हैं कि बयान दे देते हैं लेकिन उनका कोई मतलब नहीं निकलता, क्योंकि पलटते रहते हैं अपने बयानों से ही। पहले भी कहा था कि मिट्टी में मिल जाएंगे लेकिन BJP के साथ नहीं जाएंगे, और आज एक बड़ा और ताजा बयान देते हुए उन्होंने कहा कि मैं मर भी जाऊंगा, BJP में नहीं जाऊंगा। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन भोला के साथ मैं पूजा, Capital TV.